लेबलान के हिजबुला लड़ाकों ने इसराइल के किरियाद शमोना शहर को 70 रॉकेट धमाके से दहला दिया है सीरिया बॉर्डर पर भी इसराइल को खत्रे के सिगनल मिले हैं अब इसराइल को डर है कि कहीं चौते फ्रंट ना खुल जाएं लेकिन बड़ी खबर हमाज शीप सिन्वार की सुरंग से आई है जो बहुत चौकाने वाली है 65 रॉकेट से दहल गया इसराइल गिरियाद में आईडिय फाइट पॉर्टर पर हमला नसरल्ला के कत्यूशा ने मचाया कोहराम सिन्वार के टनल वारियर आक्टिव सिन्वार ने दिखाया नरक शाफ एक घंटे के बीतर 65 रॉकेट धमाके इसराइल का किरियाद शमोना धुआ धुआ हो गया धमाके इस गुल्ला फाइटर्स ने किये निशाने पर इसराइल का बेस था कत्यूशा रॉकेट की प्रहार से इस गुल्ला ने आईडियवके सेनने ठिकाने को तभा करने का एलनान किया है वह इसराइल ने दावा किया है कि हजगुल्ला के रॉकेट अटैक को मस्भूती से जवाब दिया गया है ज्यादा तर रॉकेट को हवा में ही तभा कर इसराइल ने आग बुजाने का मिशन भी शुरू कर दिया है इस बुल्ला लडाकों के दागे गए रॉकेट रहाईशी बस्कियों में भी भटे है हालकि किसी भी तरह के जानी या माली नुक्सान की खबर अभी तक नहीं आई है मगर इसराइल का क्रोग लिवनान फ्रंट की जगा गजा में दिखने लगा है गजा में जलते रॉकेट की आंदी थमने का नाम नहीं ले रही बारूदी गुबार से ढकी गजा सेटी रह रहकर आग की लप्तों में घिरती है चीख पुकार मचती है और पिर इमारत काला खंडर बनती है जमीन पर टैंक के गोले जलजला ला रहे है आसमान से बरस रही मिसाईले मौत बाट रही है हमास रडा के आमने सामने के युद में कहीं टिक नहीं पा रहे मगर जो युद हो रहा है दिखाई दे रहा है ये जंग उतनी भन नहीं असल रडाई जमीन के नीचे शुरू हो चुकी है सुरंग में बैठे हमास के खुंखार पल्टन भीशन पलटवार कर रही है अपने बिलों से निकल कर हमास के स्लीपर सोलजर कैसे कोहरा मचा रहे हैं उसकी बस एक जहलक देखिए सुरंग से दबेपाउं निकलते हैं हमास के बंग स्कॉट इसराइल की फोर्ट को करीब जाकर दहलाते हैं सिनवार के आत्म घाती हमलावन इस घातक और विद्बंसक हमले का तोड अब दक नेतन याहू की सेना तलाश नहीं पाई है हमास के अकेले सुरंग वारियर्स के मुकाबलर करने के लिए इसराइल को कितनी ताकत लगानी पड़ लही है उसका सबूत ये वीडियो है इसराइल फोर्स से घिरा हमास का लवा का पत्थरों से बनी इमारत में शरण लेकर बैठा था उसे घेडने के लिए एक दरजन से ज्यादा आईडियेफ सोल्जर्स ने फाइरिंग की वेस्बैंक के हिब्रॉन में ये भिलंग कैमरे में कैप्चर हो रही थी कैई घंटों तक चले शूट आउट में आखिरकार आईडियेफ काम्याब रही लेकिन एक अकेले हमास के लडाके ने दरजनों जवानों को जोरदा अटक कर दी इसी तरह उत्तरी घजा में इसराइल के हमले में 6 लोगों की मौत का दावा किया गया है जबकि हमास को कोई भी नुकसान नहीं हुआ है शेक जाइट टावर्स इलाके में हुई भीशन लडाई में आईडियेफ के कैई जवानों को जखमी कर हमास फाइटर्स सुरंग में जाकर आराम से छिप गए टनल बैटल में हमास इसराइल फोर्स पर भारी पड़ रहा है इसकी वज़ा सुरंग में मिल रही इरान और हिजबुल्ला का फुल बैक अप है इसराइल के पूर्ग कैबिनेट मन्त्री और सेन ने परमुक बैनी गेंट्स नेतो नेतनियाहू को ये वॉन्निंग भी जी है कि सुरंग में बैठे सिन्वार का सफाया लगभग नामुमकिन है अगर नेतनियाहू सही युद ररन निती नहीं बना पा रहे तो हुने सरेंडर कर देना चाहिए नेतनियाहू लो मवीन शे अखरे शिवाव ऑख अक्तोबर है को लिश्तना हम येश लो सफेक शेनुआर है खुसाल शेन अगिया लेन शे चर्ग तमीड हमास चीफ सिनवार बीते दस महां से सुरंग में चिपा बैठा है सिनवार, अमेरिका और इस्राइल दोनों को चख्क मा दे रहा है आछिछ सिनवार का सर्च आपरेशन इतना लंबा क्यूं खिष्टा जा रहा है क्या है अंडर ग्राउंड घज़ा की हकीकत इसराइली हमलों से बचने के लिए हमास ने पूरे घाजा शहर में सुरंगों का ऐसा जाल बिचाया है कि दुश्मन उनका ज्यादा कुछ बिगाड नहीं पाते हैं हमास के इस नेटवर्क को घाजा मेट्रो या अंडरग्राउंड घाजा भी कहा जाता है एक वक्त इसराइली एक्सपर्ट्स ने ये अनुमान लगाया था कि पूरे घाजा में सता से 15 फीट से लेकर 200 फीट नीचे तक करीब 300 मील लंबी सुरंगे है हाला कि या आंकलन उस वक्त गलत निकला जब आईडिय अपने 1500 से ज्यादा टनल शेफ्ट को खोज निकाला हमास के इसी अनधेरी दुनिया में इसराइल के नागरिकों को बंदख बना कर रखा गया है एक एकर हमास लड़ा के बंदखों को मारते जा रहे हैं जिससे इसराइल में भारी बकेडा मचा हुआ है आल ही में 6 बंदफू की मौत के बाद से प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू की मुश्किलें बढ़ गई है देश भर में जारी विरोध प्रदर्शन से नेतन्याहू जहां बैकफुक पर है वहीं सिन्वार अपनी सुरंग से निकल कर नए हमले की प्लानिंग कर रहा है सिन्वार ने सभी सुरंगों के दर्वादों को धमाके का ट्रगर बना दिया है अमाज के अंडरग्राउंड नेटवर्क एक अरब डॉलर से ज्यादा कर्च करके अपग्रेड किया गया है सुरंग के एंट्री पॉइंट को ऐसे बनाया गया है कि बाहर से छूते ही जोरदार दमाके होने लगते हैं जीपियस सिस्टम और रोबोट से उपरेट होने वाला ये सिस्टम मिसाइल हमले को भी नाकाम कर देता है हमाज की सभी सुरंगे गाजा पट्टी की गनी अबादी वाले शहरी इलाकों में बनाई गई है यहां अमनागरिक और रहतिहासिक स्थाल है हमाज की रणनीती भी इलाके पर कब्जा करने या हमलावर को हराने की नहीं है सिन्वार की स्ट्राटीजी कम से कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा नुकसान पहुचाने की है जिसके लिए वो इसराइली सेनाओ की पकड़ से खुद को दूर रखने के लिए अपना भेश बदल कर घुले आम भूमता भी देखा गया है बहिनाओं के कपड़े में घजा की गल्यों में घूम चुके सिन्वार को आईडियफ सूल्जर्स पहचान भी नहीं पाये थे इसराइल के लिए हमास की सुरंग जाल को भीदपाना आसान नहीं है आईडियफ की गहरी सुरंगों और बंकरों को बरबाद करने के लिए खास तरह से भी स्पोर्ट करने की जरूरत पड़ती है इस तरह की लडाई में सबसे बड़ी चुनोती सुरंगों को खोजने में लगती है और फिर उसे तबहा करने में लगती है जिसमें अच्छा खासा वक्त लगता है इसी फासले को हमास रड़ा के अपने हक में इस्तिमाल करते है वार जोन में हमास चीफ सिन्वार भले ही रॉब जमा रहा है लेकिन अमेरिका ने सिन्वार को उल्टा टांगने का एक्शन ले लिया है अमेरिका ने इस्राइल पर साथ अक्तुबर को हमास की ओर से किये गए नरसंगार के आरोपों की घोशना की है इस्राइल में साथ अक्तुबर 2023 को हुए नरसंगार के केस में हमास चीफ यहिया सिन्वार, पूर्व हमास चीफ इसमाईल हानिय, मारवा ईसा, खालिद मशाल, मुहम्मद अलमसरी और अली बराका के खिलाफ आप रादी का रूप तै कर दिये गए हैं सिन्वार के खिलाफ न्यू यॉच की अदालत में सक्त फैसला सुनाए गया है Today, the Justice Department unsealed charges against Yahya Senwar and other senior leaders of Hamas for financing and directing a decades-long campaign to murder American citizens and endanger the security of the United States. As outlined in our complaint, those defendants, armed with weapons, political support and funding from the government of Iran and support from Hezbollah, have led Hamas's efforts to destroy the state of Israel and murder civilians in support of that aim. America में Hamas की टॉप लीडर्शिप पर कानूनी हंटर चलानी की तैयारी है लेकिन सूपर पावर, Hamas कमांडरों तक कभी पहुँच पाएगा भी फिलाल इसके कोई आसान नहीं दिख रहे है Iran के समर्थन से Hamas फिर से ताकतवर बन चुका है इरानी हत्यारों से Hamas के लड़ाके तुलकरम और वेजब बैंक में आईडिएफ कोई चुका रहे है रफा फरंट पर हिजबुल्ला के फुल सपोर्ट ने भी Hamas लड़ाकों में नई जान फुक दी है आईडिएफ को सबसे बड़ा खत्रा फिलहाल लेबनान फरंट पर है जहां नसरल्ला ब्रिगेड भेंकर पलटबार शुरू कर चुकी है अपने टॉप कमांडरों के खात्मे से बौक लाए हिजबुल्ला फाइटर इसराइल में खुषकर बड़े हमले की प्लानिंग में है उफिया रिपोर्ट्स में दावा तो यहां तक किया गया है कि हिजबुल्ला फाइटर घजा की सुरंग में बेस बना कर हमास के साथ जॉइन्ट अटाक को अन्जाम दे सकते है इसका पता सीरिया बौर्डर पर गुलान हाइट्स बेस पर हुई एक घुसपैट से चला है इसराइल को अब सीरिया फ्रंट पर भी ऐलर्ट मोड में रहना होगा सीरिया रूट का इस्तिमाल हिजबुला या फिर कोई भी मिलिशिया गुट आसानी से करके इसराइल को दहला सकता है